Я не помню имена, лица, номера. Я помню только пин-код, виза, мастер-карт. Походка от бедра, это я иду в магаз. Гуччи консультант.
ये गाड़ी है KTM Adventure 250 BS6 2023 का मॉडल है। ये एक टूरर बाइक है, ऑफ रोडिंग के लिए बनाई गई है। तो दोस्तों हम करने वाले हैं इस गाड़ी का Full Detailed Review.
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
इस video में जानेंगे इस गाड़ी का प्राइस कितना है, mileage कितना है, top speed कितनी है, कितने सीसी का इंजन लगा हुआ है, सब कुछ जानेंगे इस video में। जानने के लिए video को पूरा देखिए।
बात तो सही है। <laughs>
एक बार आप लोग ये पूरा लुक देख लीजिए, उसके बाद कमेंट करके बताइए कि आपको ये लुक कैसा लगा।
अरे मैं क्या बताऊं, मैं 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 क्या बताऊं, मैं क्या बताऊं?
सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ इस गाड़ी का प्राइस।
नहीं।
तो दोस्तों मैं लखनऊ का रहने वाला हूं, तो मैं आपको लखनऊ का प्राइस बताता हूं। इस गाड़ी का एक्स शोरूम प्राइस आपको दो लाख पैंतालीस हज़ार रुपये पड़ जाएगा। आरटीओ चार्ज आपका पच्चीस हज़ार रुपये पड़ जाएगा। इंश्योरेंस आपका चौदह हज़ार रुपये पड़ जाएगा। अदर चार्जेस मिला के आपको ये गाड़ी दो लाख पचासी हज़ार रुपये के ऑन रोड पड़ जाएगी। बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं इस गाड़ी का रिव्यू।
ए रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। नहीं नहीं, ओके, ओके, ओके।
नहीं, तड़प नहीं, तड़प, तड़प नहीं।
सबसे पहले बात करेंगे इस गाड़ी के फ्रंट की, तो हेडलाइट में आपको हैलोजन बल्ब मिल जाता है, डीआरएल्स आपको मिल जाते हैं, विंडशील्ड आपको मिल जाता है, इसे आप एडजस्ट भी कर सकते हैं। एलईडी में आपको चारों इंडिकेटर मिल जाते हैं, यहाँ पर आप नंबर प्लेट लगा सकते हैं। KTM 250 का स्टिकर आपको फेयरिंग में देखने को मिल जाएगा। इस तरह की आपको दो चाबी मिल जाती है। चाबी लगाने का इग्निशन हैंडल बार के पास में दिया गया है। बात करें मीटर कंसोल की, तो यहाँ पर आपको फुल्ली डिजिटल मीटर मिल जाता है। एबीएस की light, engine warning light, neutral की light, speedometer, trip meter, RPM meter, सब कुछ आपको इसमें दिखाएगा। एक बार मैं आपको डीआरएल्स और इंडिकेटर ऑन करके दिखा देता हूँ। ऑन होने के बाद कुछ इस तरीके के दिखाई देते हैं। एलईडी में है इसलिए काफ़ी ब्राइट है। टेल लाइट और इंडिकेटर कुछ इस तरीके के दिखाई देते हैं, काफ़ी बेहतर लगता है। इसके बाद बात करेंगे इस गाड़ी के हैंडल बार की, तो लेफ्ट साइड हैंडल बार में आपको सबसे पहले पास का switch, high beam low beam का स्विच, इंडिकेटर का स्विच और सबसे नीचे आपको हॉर्न का स्विच मिल जाता है। राइट साइड में इंजन किल स्विच और पावर स्टार्ट का बटन दिया गया है। इसके बाद बात करें फ्यूल टैंक की, तो साढ़े चौदह लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है। थर्टी फाइव प्लस की आपको mileage मिल जाती है। एक बार टैंक फुल कराने के बाद ये गाड़ी आपको पाँच सौ किलोमीटर तक ले जा सकती है। स्प्लिट सीट आपको मिल जाती है राइडर और पिलियन के लिए। इसकी कुशनिंग काफ़ी बेहतर है। 250 adventure का स्टिकर यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। पिलियन की सेफ्टी के लिए ग्रैब रेल दिया गया है। डब्ल्यू पी एपेक्स के आपको अपसाइड डाउन सस्पेंशन मिल जाते हैं, रिफ्लेक्टर मिल जाता है। बॉडी कलर में आपको मड गार्ड मिल जाता है। बात करें फ्रंट टायर साइज की, तो सौ बाई नब्बे उन्नीस इंच का आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाता है। ब्लैक कलर में अलॉयज मिल जाते हैं। फ्रंट में आपको तीन सौ बीस एम एम का डिस्क मिल जाता है। डुअल चैनल एबीएस के साथ आती है, तो एबीएस की रिंग यहाँ पर देख सकते हैं। ब्रेक्स कैलिपर यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। रिफ्लेक्टर आपको दोनों तरफ मिल जाते हैं। लिक्विड कूल्ड इंजन आता है, इसलिए यहाँ पर आपको रेडिएटर ग्रिल देखने को मिल जाएगी।
और यहीं पर आपको सिंगल हॉर्न देखने को मिल जाएगा, लेग गार्ड मिल जाता है। इंजन की सेफ्टी के लिए काउल दिया गया है। बात करें इंजन की तो 248 सीसी का single cylinder four stroke four valve liquid cooled engine मिल जाता है, जिसकी मैक्स पावर की बात की जाए तो थर्टी पीएस की पावर प्रोड्यूस करता है और फोर ट्वेंटी फोर एन का टॉप प्रोड्यूस करता है ये इंजन। स्प्लिट फ्रेम मिल जाता है आपको इस गाड़ी में। रियर ब्रेक्स पैडल यहाँ पर आपको मिल जाएगा, फ्रंट का फुटरेस्ट मिल जाता है। रियर में आपको व्हाइट कलर का मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिल जाएगा, रियर फुटरेस्ट मिल जाता है। बड़ा सा एग्जॉस्ट पाइप आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद बात करेंगे इस गाड़ी के रियर टायर साइज़ की, तो 130 thirty by eighty seventeen inch का आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाता है। रियर में आपको 230 एम mm का डिस्क मिल जाता है। डुअल चैनल एबीएस के साथ आती है तो एबीएस की रिंग यहाँ पर देख सकते हैं। ब्रेक्स कैलिपर आपको ऊपर देखने को मिल जाएंगे। दूसरी तरफ आते हैं तो यहाँ पर आपको सारी गार्ड मिल जाता है, ओपन चैन मिल जाती है, रियर फुटरेस्ट मिल जाता है, फ्रंट का फुटरेस्ट मिल जाता है, सिक्स स्पीड गियर बॉक्स मिल जाता है। इस गाड़ी में आपको सिंगल स्टैंड मिलता है जिसमें लगा हुआ है sensor, engine cut off sensor. जब तक स्टैंड लगा रहेगा आपकी गाड़ी आगे नहीं बढ़ेगी या फिर स्टार्ट नहीं होगी। थोड़ी सी और जानकारी की बात करें तो इस गाड़ी में आपको dual channel ABS, slipper clutch मिल जाता है। सीट हाइट आपको 855 एमएम की मिल जाती है। ग्राउंड क्लियरेंस आपको 200 एमएम का मिल जाता है। कर्व वेट आपको 177 केजी का मिल जाता है। 150 की आपको टॉप स्पीड मिल जाती है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा, एडवेंचर 250 पसंद आई होगी। अगर मेरी थोड़ी सी भी मेहनत आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे सपोर्ट कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट video में, धन्यवाद।